हाई दोस्तो मैं हूँ मुझाहिद अंसारी और आप देख रहे हैं मुफ्ती कैविन हम आपको कैविन दिखा रहे हैं यूटूब के माध्यम से दोस्तो हमारा पूरा कोशिस रहेगा कि आपको मैं एक एक चीज इस कैविन का बताऊं थाके आप अच्छी तरिके से समझ सके तो यह रहा दूर से इसका नजारा देखने में इस तरह का है आप किसी भी कलर में ले सकते हैं कैविन हमारे कंपनी में आप कांटेक्ट कर सकते हैं contact number हमारा description में दिया रहेगा और सामने में एक छोटा सा मुफ्ती cabin लिखा है logo उसके नीचे watermark में number दिया गया है इससे भी आप contact कर सकते हैं तो हमारा company है है हैदराबाद में चलिए आपको दिखाते हैं ये पीछे का नजारा है cabin का और cabin का size है 12 by 20 12 by 20 के पीछे दो window है और एक बगल में है एक window एक window सीड़ी के तरफ है यानि कि कुल चार window है इसमें एक toilet bathroom है और एक kitchen है और उपर में आपको ठहरने की space जगा बनाई गई है जो आप यहां से देख सकते हैं चलिए आपको मैं आपको मैं सामने का नजारा दिखाता हूँ उससे पहले थोड़ा सा आप इधर भी देख ले ये इसका बगल वाला side है जहां पे AC provision दिया गया है और ये सामने का नजारा है सामने से दोस्तों यह cabin वाउ लाइक अ वाउ बि उसरी डोर से भी जा सकते हैं यानि कि दोनों डोर की personal personal डोर है और अंदर से भी एक डोर है तो आपको चलिए उपर का सबसे पहले नजारा दिखाता हूँ कि उपर कैसा दिखता है मैं सीड़ी के माध्यम से उपर चहड़ रहा हूँ और यहां देखिए यह पूरा space दिया ग उसमें बैट की बाते करें और मौसम का पूरा मजा लें और बाहर का नजारा यहां से क्या ही देखने को मिलेगा तो आपने देखा दोस्तों यहां का नजारा चलिए अब नीचे उतरते हैं और नीचे उतरने के बाद आपको अंदर का नजारा दिखाऊंगा तो उससे पहर एक बार फ्रंट लुक हो जारा चाहिए तो ये फ्रंट लुक था और आपने देखा आप चलिए अब अंदर चलते हैं टंटना ये खुल गया कुंडी और हम अंदर में तो अंदर का नजारा ऐसा है दोस्तो क्या ही लुक है इसका और आप देख रहे हैं मुफ्तिक क्याविन यूटूब के माध्यम से हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और लाइक करें और ये वीडियो अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें तो ये सिंग है और इस पे एक नल लगा हुआ है और यहाँ पे कीचन का सारा सामान रखने का जरिया है यहाँ आप गया सिलंडर वगरा कुछ भी रख सकते हैं और मसाला उसाला का डबा भी यहाँ पर आप आराम से रख सकते हैं तो ये था बाहर का नजारा कीचन का और अब इसको मैं कर देता हूँ बंद तो ये हो गया है बंद दोस्तों अब आपको मैं सीधे दिखाना चाहूंगा थोड़ा सा बगल देख लीजिए ये विंडो रहा यहाँ पर और ये आगया मैंडोर और यहीं से दर्वाजा है अब यहाँ एक विंडो और यहाँ एक विंडो और बगल में देख रहे हैं दोस्तों यह है एक टॉइलिट बात्वूम जो आप यहाँ पर नहा भी सकते हैं और बात्वूम के लिए भी इस्तिवाल कर सकते हैं यह था लगजरी सीट था यहाँ पर दोस्तों और यहाँ पर सारे सावान का तैयारी किया गया है यहाँ पे एक जोस्ट फैल लगा है यहाँ पे शावर लगा है और यहाँ पर एक मिकसर पानी का नल वगएरा भी लगा गया है तो कमबोड आपने देखा क्या ही प्यारा कमबोड है यहाँ से फ्रेश कर सकते हैं आप और आपको मैं एक चीजा और दिखाओं यह नल वगएरा सब कुछ है यहाँ पर आपको दिया गया है गीजर मसीन का पॉइंट यहाँ से आप गीजर मसीन लगा सकते हैं और यह रहा क्र फॉर वाई शिक्स का तो यह फॉर वाई शिक्स का बात्रूम था या फॉर वाई फाइब होगा अब चलिए आपको इसी दर्वाजे से आपको पहले ये सिंग देख लीजिए ये सिंग देखे दोस्तों यहाँ पर आप हाथ वगरा दो सकते हैं और हाथ वगरा दोने के बाद आप यहाँ पर आराम कर सकते हैं ये रूम इतना बड़ा है आप चलिए आपको दूसरा रूम दिखाता हूँ यही रूम का पूरा नजारा यह आपने देखा इसमें पांच लाइट एक फैन लगा हुआ है चाहे तो आप इसमें एसी लगा सकते हैं इसमें एसी का प्रोविजन दिया गया है MCB, MAN, Light Board वगरा सब कुछ है आप चलिए दूसरे रूम पर चलते हैं दूसरे रूम आपको खोलते ही यह देखिए आगया मेरा दूसरे रूम टंटना इसमें चार लाइट है एक मैन बोर्ड है और एक फालतु का केनेक्शन दिया हुआ है जिससे आप मैं जिब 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 कोई भी लाइट इसमें दे सकते हैं और हर विंडो के नीचे एक मोबाइल चार्जर सौकेट लैप्टोप चार्जर कुछ भी कर सकते हैं इससे पॉइंट दिया हुआ है और यहीं पर एक मैं बोर्ड दिया हुआ है इस रूम का सारा कनेक्शन वहीं से होता है तो देखा दोस्तों आपने हमारा फर्ष यह देख रहा हमारा दूसरा रूम भी फिर से ही देख लीजे अपने देख लिया दूसरा रूम अब आपको मैं चाहूं के रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि हमारे अगर आप वीडियो देख रहे हैं और अच्छा लग रहा तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें चलिए मैं क्याविन बनाया है उनका ये परपस था कि हमारे पास दो दरवाजा होना चाहिए तो मैंने उसको दो दरवाजा दिया बाकि आप जैसा ओर्डर करें हम उसे बना करके देंगे बिल्कुल आपके मुताबिक ही बनेगा और यह क्याविन आप देखे दोस्तों यह क्याविन का लाइफ होगा कम से कम 25 साल इसका क्याविन का लाइफ है और इसका वारेंटी हमारे कंपनी के तरफ से एक साल का रहेगा गारेंटी एक साल का रहेगा और वारेंटी इसमें 20 साल का वारेंटी रहेगा तो आपने देखा खुब तूरत सा क्याविन जो 12 बाइट 20 का था झाल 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 हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें